Hello my dear friends, आज हम competition law की सीरीज़ शुरू करने वाले हैं and this is the first video in this series and we will talk about introduction and constitutional background of competition law. आज हम introduction and constitutional background जानेंगे, बट आज से शुरू करके हम इसमें जितनी भी वीडियोस बनेगी वो पूरी एडवांस लेवल तक जाएगी competition law की। तो आज हम इसका बेसिक जानेंगे, फिर आगे इसके मतलब आपका कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं छूटेगा, तो एक एक टॉपिक को हम कवर करते हुए चलेंगे। तो let's get into the video. First of all सबसे पहले जानते हैं what is competition. ये competition क्या होता है? देखिए, वैसे हम competition से घिरे हुए हैं, हम शुरू से लेके अपने बचपन से लेके अभी तक आपकी जो भी एज होगी उसमें हम competition को फेस करते हैं, competition हर जगह देखते हैं, लेकिन कभी रियलाइज़ नहीं किया कि ये एक्चुअल में competition है क्या। तो अगर आप इसे ध्यान से समझें तो competition है क्या, अगर लेमैन लैंग्वेज में हम बात करें तो competition का मतलब क्या निकलता है? तो इसका मतलब यही निकलेगा कि कोई भी एक चीज़ है, उसके बहुत सारे लोग हैं उस चीज़ के लिए। मतलब अगर कोई भी एक चीज़ है, चाहे वो एक प्रोडक्ट हो, चाहे वो एक ह्यूमन हो, चाहे कुछ भी हो, एक सर्विस हो, कुछ भी हो, अगर उसकी डिमांड दो या दो लोग से ज़्यादा उसके लिए वहाँ पे अवेलेबल है और चाहते हैं कि ये चीज़ हमारी हो जाए या फिर हम इसे किसी भी तरीके से पा लें, तो वो एक competition की सिचुएशन क्रिएट कर देता है। सेम मार्केट में भी ऐसा ही होता है। चलिए पढ़ते हैं क्या लिखा है। The competition is a situation in a market in which firms और sellers independently strive for buyers patronage in order to achieve a particular business objective. इसमें एक एक शब्द, इसी में नहीं, जो भी आगे स्लाइड्स आएगी ये सारी की सारी स्लाइड्स आपके नोट्स के लिए, एग्जाम्स के लिए बहुत ही यूज़फुल होगी। तो देखिए competition क्या होता है। It is a situation in a market. ये मार्केट की ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे फर्म्स और सेलर्स, मतलब सिंपल सी बात है, दो या दो से ज़्यादा ही सेलर्स होंगे और वो बायर्स का पैट्रोनेज चाहते हैं इंडिपेंडेंटली। सबसे पहले इंडिपेंडेंटली होना चाहिए and strives for buyers patronage, मतलब वो बायर का हेल्प चाहते हैं, हेल्प करना चाहते हैं। ठीक है, हेल्प कैसे चाहते हैं? अपने प्रोडक्ट, सर्विस, किसी भी चीज़ के लिए इन ऑर्डर टू अचीव। साथ ही साथ वो अपना एक पर्टिकुलर बिजनेस ऑब्जेक्टिव भी अचीव करना चाहते हैं, चाहे वो प्रॉफिट हो, चाहे सेल्स हो, चाहे मार्केट शेयर हो। तो ये इसकी एक डेफिनेशन निकल के आती है competition की। यहाँ पे फर्म्स या फिर जो सेलर्स है वो दो या दो से ज़्यादा होने चाहिए, इंडिपेंडेंटली वो काम करने चाहिए और अल्टीमेटली जो भी वो चीज़ चाहते हैं बनाना या फिर बेचना, उससे बायर की हेल्प होनी चाहिए।
ठीक है ना, तभी तो हम उसे लेंगे। अब हम अपने आसपास जो भी देखें प्रोडक्ट है आपके घर पे है, तो वो सब क्या है, आपने किसी भी प्रकार से आपकी हेल्प होती है उस चीज़ से, तभी आपने वो अपने पास रखा हुआ है। और वो किसने बनाया, किसी ना किसी कंपनी ने ज़रूर बनाया। तो यही सिचुएशन होती है competition की, ठीक है। तो let's move on now. Schools of thought, मतलब दो विचारों वाले लोग हैं, मतलब दो विचार हैं यहाँ पे competition की सिचुएशन को लेके। पहले लोग क्या कहते हैं, देखिए एक थॉट तो ये है कि मार्केट में ना totally free and unfettered competition होना चाहिए, मतलब टोटली फ्री competition, मार्केट का किसी भी कंपनीज का आना जाना, उसमें काम करना किसी भी मार्केट में, वो बिल्कुल फ्री होना चाहिए एंड अनफेटर्ड competition होना चाहिए। इससे क्या होगा कि जो भी अनफेयर प्रैक्टिसेस है ना वो हो ही नहीं पाएगी, ठीक है। अच्छा थॉट है। तो पहले कुछ लोगों का विचार ये है कि totally free and unfettered competition हो, in the belief that it will drive out all unfair practices. उससे क्या होगा, अनफेयर प्रैक्टिसेस बाहर हो जाएगी मार्केट के। सही बात है। सेकंड क्या है, सेकंड लोग ये सोचते हैं कि the process of free competition should be supported by regulations which preclude any attempt at subversion of free trade and competition. Second कहते हैं ठीक है फ्री competition होना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ कुछ रेगुलेशंस भी होने चाहिए, ताकि अगर कभी भी पॉसिबिलिटी हो, कोई अटेम्प्ट भी हो अनफेयर प्रैक्टिस का, तो उसे हम सॉर्ट आउट कर पाए। तो हमारे पास रेगुलेशंस होने चाहिए। तो सेकंड थॉट ये कहता है। नाउ अब देखिए, चलो ठीक है, हमने competition की डेफिनेशन जानी, स्कूल ऑफ थॉट्स जाने। अब हम देखेंगे ओरिजिन कहाँ से हुआ इस competition law का। आप बुक्स देखेंगे या फिर कहीं भी आप देखेंगे तो आपको ज़्यादातर Sherman act से इसका ओरिजिन पता चलेगा, लेकिन उससे पहले भी थोड़ी सी चीज़ें हैं जो मैं आपके लिए निकाल के लाया हूँ। लाइक द क्लासिकल रिस्ट्रिक्शन, अगर हम जानें the origin of classical restriction against the monopoly. Monopoly क्या कंडीशन है, जिसमें एक सेलर होता है, बायर्स बहुत सारे होते हैं, तो वो जो सिंगल सेलर होता है उसकी मोनोपोली हो जाती है, वो कैसे भी बेचे अपने प्रोडक्ट को, क्योंकि वही है उस मार्केट में। Example Indian railway, Indian railway क्या है, मोनोपोली है, क्योंकि रेलवेज़ का काम सिर्फ वही देखता है पूरे इंडिया में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, monopoly can be known for the enactment of statutes of monopolies in 1623 in England. सबसे पहले ये एक्ट नहीं था, competition law नहीं बोलेंगे इसे, सिर्फ एक ही रेस्ट्रिक्शन थी कि मोनोपोली के अगेंस्ट रिस्ट्रिक्शन लगाई जाए। और ये सबसे पहले रिस्ट्रिक्शंस कहाँ लगी, इंग्लैंड में लगी और 1623 में लगी, ठीक है। इसे बोला गया स्टैट्यूट्स ऑफ मोनोपोलीज, ठीक है। सबसे पहले यहीं से शुरुआत हो गई थी। हालांकि ये फुल फ्लेज कोई competition law नहीं था, सिर्फ रेस्ट्रिक्शंस लगाई थी मोनोपोलीज के अगेंस्ट, क्योंकि कुछ फर्म्स थे उस टाइम पे जो कि अपने एरिया में मोनोपोली में थी, तो उनके अगेंस्ट कुछ रेस्ट्रिक्शन लगाई थी उस टाइम इंग्लैंड ने। इंग्लैंड मीन्स उस टाइम पूरा ही ब्रिटिश की कॉलोनीज थी।
50% से ज़्यादा वर्ल्ड इंग्लैंड के पास था, तो फिर इन्होंने कुछ ऐसे स्टैट्यूट्स ऑफ मोनोपोलीज बनाया था 1623 में। सेकंड, अगर हम इसका मॉडर्न ओरिजिन जाने competition law का, तो ये ट्रेस होता है एंटी कंबाइंस एक्ट ऑफ 1889 से, जो कि कनाडा में बना, और उससे भी बेटर ये जो यूएसए में बना Sherman act, वहाँ से ये ट्रेस किया जाता है। अब देखिए, बना तो कनाडा का पहले, लेकिन यूएसए में क्यों? बिकॉज यूएसए वाला जो एक्ट है Sherman act, उसके प्रिंसिपल्स अभी भी यूएसए में एप्लीकेबल हैं, और उस एक्ट से काफ़ी सारी कंट्रीज़ ने अपने अपने competition law के प्रिंसिपल्स ड्राइव करे हैं, इसलिए यूएसए वाले लॉ को, अ, ज़्यादा यहाँ पे वैल्यू मिलती है। ऑल्दो कनाडा का 1889 एक साल का ही डिफरेंस है, एंटी कंबाइंस एक्ट और Sherman act, आप याद रख सकते हैं दोनों ही। Now the very object of enacting economic legislation is to increase government intervention in social and economic life and to maintain economic order in the state. Simple सी बात है, हम क्यों चाहेंगे लेजिस्लेशन लाना? ताकि गवर्नमेंट का कंट्रोल आ सके इन कंपनीज के ऊपर, ताकि ये एंटी कॉम्पिटिटिव बिहेवियर ना यूज़ कर पाए। बिकॉज, uh, कंपनीज रिस्पॉन्सिबल नहीं है पब्लिक के लिए, गवर्नमेंट ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। हमने गवर्नमेंट को इलेक्ट किया है, तो गवर्नमेंट से ही हम, अगर कोई कंपनीज इफेक्ट करती है पब्लिक को in a wrong way by using anti competitive behaviour, तो हम कंपनी से डायरेक्ट तो नहीं बोल पाएंगे, हमें गवर्नमेंट को ऐसा पावर देनी पड़ेगी ताकि वो उन्हें कंट्रोल कर पाए। ऑल्दो आजकल तो कंपनीज भी रिस्पॉन्सिबल होती है और भी बहुत सारे लॉ आ चुके हैं, लेकिन उस टाइम के पर्सपेक्टिव में सोचिए, और वैसे भी डायरेक्टली गवर्नमेंट ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है पब्लिक के इन कंपैरिजन टू कंपनीज। तो ये इसका ओरिजिन है, शॉर्ट ओरिजिन। नाउ आज हम एक और टॉपिक पे बात करेंगे, ये है constitutional background of competition law. India में competition law आया, हमें पता है, अ, पहले mrtp एक्ट आया, फिर हमारा competition law 2002 आया। हम उसकी बात अगली वीडियो में करेंगे और बिल्कुल अच्छे से करेंगे। बट आज हम जानेंगे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रोविजंस लिखे हैं competition के बारे में, इसे जान लेते हैं। First of all, the Competition of the Act of 2002 is an Indian legislation that promotes and regulates competition in the country, जो हमें पता है। इसके जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस प्राइमरीली लाई करते हैं नाइनटीन वन जी में एंड आर्टिकल 14 में, लेकिन इसके अलावा भी काफ़ी सारे प्रोविजंस हैं जो कि अगर आपके पास कहीं भी क्वेश्चन आता है तो आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं और मैंने मेंशन करे हुए हैं। तो चलिए बात करते हैं उनकी। First of all, article nineteen one G, it guarantees the right to practice any profession, trade और बिजनेस। इतना तो हमें पता है, और हमें इतना भी पता है कि कॉन्स्टिट्यूशन आया 1950 में और हमारा पहला competition law जिसे हम mrtp कहते हैं वो 1969 में आया है, तो 19 साल बाद आया है वो लॉ, ठीक है।
हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में पहले ही लिखा था कि right to practice any profession, trade और बिजनेस होना चाहिए। The Competition Act aims to ensure fair competition in the market, prevent anti competitive practices and promote a level playing field for all businesses. सही बात है, सबका हक है प्रैक्टिस करने का, क्या प्रोफेशन, ट्रेड और बिजनेस। अब competition act यही देखता है कि भाई मार्केट सही से चल रही है कि नहीं, कहीं कोई डोमिनेंट अपनी पावर का मिसयूज़ तो नहीं कर रहा, अब्यूज़ ऑफ डोमिनेंस तो नहीं है। तो उससे क्या होता है, उन बाकियों के राइट्स प्रोटेक्ट होते हैं बिजनेस करने के, प्रोफेशन करने के और ट्रेड करने के, ठीक है। सेकेंड इज आर्टिकल 14, इक्वालिटी की बात करता है आर्टिकल 14, हमें पता है। और competition act में हमारा कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, जो कि एक इंडिपेंडेंट रेगुलेटरी बॉडी है, जो कि सारे प्रोविजन ऑफ दिस एक्ट को अप्लाई करती है कंपनीज पे, और वो चेक करती रहती है कि कहीं भी किसी के साथ कोई भी किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं हो रहा है कंपनीज के बीच में, और वो कुछ ऐसा मिसयूज़ तो नहीं कर रहे अपनी पावर का। तो ये इससे क्या होता है, हमारा इक्वालिटी का प्रिंसिपल प्रोटेक्ट होता है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल 38, ये हमारी बात करता है। आर्टिकल 38 सबसे पहले डी पी एस पीज़ में आता है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में, और ये बात करता है कि ये डायरेक्ट करता है स्टेट को to promote the welfare of the people by securing social and economic justice. आप सोशल एंड इकोनॉमिक जस्टिस को लेकर आइए, ये डी पी एस पी कहता है। और competition act इसी के ही एक, अ, आगे चल के ये काम अप्लाई करता है। कैसे? With this objective by ensuring that markets operate in a fair and competitive manner, काम करती रहे market fair and competitive manner में, competition act ये देखता है। इससे क्या होता है, हमारा आर्टिकल 38 के अंदर जो प्रोविजन है वो कहीं ना कहीं अप्लाई होता हुआ दिखता है, ठीक है, which in turn promotes economic efficiency, consumer welfare and overall social welfare. Now next is article 39, same D P S P का प्रिंसिपल है, और ये बात करता है the equitable distribution of resources and preventing the concentration of wealth and means of production. इसके बारे में ये बात करता है कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज होना चाहिए और किसी एक के हाथ में ही सारी पावर इकोनॉमी की कंसंट्रेट ना हो जाए, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ये स्टेट को कहता है। और यही competition act, एक्ट भी देखता है कि किसी एक कोई ऐसा इतना डोमिनेंट ना हो जाए कि बाकी कंपनीज ना आ पाएँ, ना वो एग्जिट कर पाएँ, और वो कंपनी ही पूरा रूल करे अपने उस सेक्टर में और फिर वो एक्सप्लॉइट करे अल्टीमेटली कंज्यूमर्स को। तो इसका ध्यान कौन रखता है? competition act रखता है via Competition Commission of India. Now next, आप इसमें और प्रोविजन जोड़ सकते हैं आर्टिकल 47 का, जो कि डायरेक्ट करता है स्टेट को to improve public health and promote the welfare of the people. Same DPSP में आता है ये भी। तो public health and promote the welfare of the people, welfare of the people देखिए ये डायरेक्टली तो नहीं है competition act में, इनडायरेक्टली बट ये कंट्रीब्यूट करता है पब्लिक वेलफेयर को by ensuring fair competition and preventing practices that may harm consumer और लिमिट देयर चॉइसेस, ठीक है। तो ऐसे आप, आप आर्टिकल 47 को मेंशन कर सकते हैं।
नेक्स्ट इज आर्टिकल 21। देखिए ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसे आप कहीं भी डाल सकते हैं, ऑलमोस्ट हर जगह। सो आर्टिकल 21 बात करता है right to life and personal liberty, ठीक है। एंड राइट टू लाइफ एक बहुत ही ब्रॉड कॉन्सेप्ट है, इसमें आप सिर्फ राइट टू लाइफ मतलब ज़िंदगी जीना नहीं बोल सकते हो। Right to life means right to live with dignity भी आता है, और डिग्निटी का मतलब है कि आपको मार्केट की फुल आज़ादी हो, आपको अगर एज अ सेलर जाना है तो भी आपके पास राइट हो, एज अ कंज्यूमर जाना है तो आपका कोई एक्सप्लॉइट ना कर रहा हो, ये सब आर्टिकल 21 में देखता है। और यही काम कहीं ना कहीं competition act में भी रिफ्लेक्ट होता है। नाउ आर्टिकल 301, ये थोड़ा यूनिक है। आ, ये बोलता है trade, commerce and intercourse through the territory of India shall be free. ये सारी चीज़ें फ्री होनी चाहिए, ये आर्टिकल 301 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है। यही competition act सपोर्ट करता है इसको, the objective of free trade by ensuring that markets operate in a competitive manner without undue restriction और एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस। ऐसा अगर मार्केट में नहीं है तो अपना जो भी ट्रेड कॉमर्स चलेगा इकॉनमी में वो बिल्कुल फ्री चलेगा, फ्री एंड फ्लो चलेगा, ठीक है। ये 301 की भी इसमें कहीं ना कहीं रिफ्लेक्शन दिखती है। नाउ आर्टिकल 265, ये भी आप मेंशन कर सकते हैं, ये अच्छा है थोड़ा सा। इसमें ये बताता है that no tax shall be levied और collected except by the authority of law, ठीक है। अथॉरिटी ऑफ लॉ के अलावा कोई भी, कोई भी टैक्स नहीं लगाएगा। और competition act ये भी यही देखता है, while not directly related to taxation, taxation से डायरेक्टली रिलेटेड तो है नहीं, लेकिन contributes to ensuring that businesses operates in a fair and competitive market environment by preventing anti competitive practices. The act promotes efficient allocation of resources and avoid situation where undue advantages are gained through unfair means. किसी भी आप गलत तरीके से अगर आप कमा रहे हैं, ठीक है, तो वो रोकता है। कौन रोकता है? competition act रोकता है, जिससे हमारा principle of economic justice and rational economic activity protect होती है। तो कहीं ना कहीं competition act में इसकी भी रिफ्लेक्शन आती है। So that's the end of this video. और इस सीरीज़ में आप बने रहिए। competition act में आप बिल्कुल बिगिनर से आप एडवांस बन जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। और so thank you so much. Video को लाइक कीजिए, SCBRIBE कीजिए। Bye bye.